Hello everyone, welcome to the channel Tutor Box. और आज के इस लेक्चर में हम discuss करने वाले हैं vitamin C rich food sources. Okay, तो यहाँ पर आप देखिए vitamin C हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंस रखता है। ओके, और vitamin C की कमी से क्या-क्या हो जाता है वो भी हम discuss करेंगे, मतलब कि डिफिशियंसी डिसऑर्डर हम discuss करेंगे, as well as daily requirement हमारी vitamin C की कितनी है वो भी हम discuss करने वाले हैं। और साथ ही कौन-कौन से ऐसे फूड्स हैं जिनके अंदर vitamin C बहुत ज़्यादा होता है, तो आज वही फूड्स जो है मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। यहाँ पर आप देखिए सबसे पहले vitamin C की डिफिशियंसी से कौन-कौन सी डिजीज़ हो जाती हैं। तो सबसे पहला आप लोगों को सभी को नाम याद होगा Scurvy. तो Scurvy में देखिए किस तरह के हमारे गम्स जो हो जाते हैं, किस तरह से चेंजेस आ जाएंगे। ओके, तो ये सब Scurvy में होने वाले चेंजेस यहाँ पर शो किए हुए हैं कि किस टीथ में किस तरह के लॉस ऑफ टीथ हो जाएगा। Okay, as well as eyes में कुछ डिफेक्ट्स आएंगे, क्लियर। और स्किन जो है हमारी कैसी हो जाएगी, पेल स्किन हो जाएगी। Then weakness जो है weakness हो जाएगी। ओके, वेट लॉस हो जाएगा, वेट लॉस भी हो जाता है। और बॉडी के अंदर जनरली pain रहेगा और दर्द रहेगा। इसके साथ ही गम डिजीज जो है, अगर लॉन्ग रन तक, अगर काफ़ी लॉन्ग टाइम तक क्या होगा, अगर vitamin C की कमी रही उस केस में क्या होगा, गम डिजीजेस हो जाएंगी। ओके, तो इसी तरह के गम्स दिखेंगे। And bleeding from the skin, जो स्किन से भी ब्लीडिंग दिखने लगेगी। ओके, तो इस तरह की डिजीजेस हो जाती है। हालांकि रेयर होता है ये काफ़ी लॉन्ग टाइम तक, तो कम ही लोगों में मिलता है। फिर भी जो बच्चे होते हैं अगर वो vitamin C deficient है तो वहाँ पर मिल सकता है। Then देखिए यहाँ पर क्या हमारी vitamin C की Daily Requirement क्या है। ओके, तो ये डाटा जो है हमारा N I H dot G O V से लिया हुआ है। ओके, तो यहाँ पर देखिए एज और मेल और फीमेल दिए हुए हैं और प्रेगनेंसी प्लस लैक्टेशन दिया हुआ है। तो 0 से 6 मंथ की अगर एज होगी तो जो मेल है उसको 40 मिलीग्राम और फीमेल दोनों को सिमिलर चाहिए। 7 टू 12 मंथ का अगर चाइल्ड है तो उसको भी मेल और फीमेल में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों को बराबर 50 मिलीग्राम अमाउंट चाहिए। और अगर हम टीनेज देखें, मतलब जो हमारा 9 टू 13 और 14 टू 18 जो वाला रेंज है, तो उसमें 45 जो, जो है हमारी मिलीग्राम की रेंज है। एंड then अगर हम 19 प्लस ईयर की अगर हम एज देखें तो वहाँ हमें ऑलमोस्ट मेल के अंदर 90 मिलीग्राम चाहिए और फीमेल के अंदर 75 मिलीग्राम चाहिए। पर्टिकुलरली अगर हम प्रेगनेंसी की बात करें तो प्रेगनेंसी में हमें 80 टू 85 मिलीग्राम हमें चाहिए होता है। और लैक्टेशन की बात करें तो लैक्टेशन के टाइम पे और ज़्यादा अमाउंट vitamin C की चाहिए, मतलब कि 115 से लेकर 120 मिलीग्राम Daily Requirement है।
अब यहाँ एक बात ध्यान देने वाली है, जो लोग स्मोकिंग करते हैं, मतलब जो रेगुलर स्मोकर्स हैं, तो उन लोगों को 35 मिलीग्राम Daily Requirement ज़्यादा होती है नॉर्मल पर्सन से। जितनी नॉर्मल पर्सन को रिक्वायरमेंट है उससे 35 मिलीग्राम ज़्यादा जो है इंडिविजुअल जो स्मोकर है उसको रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ हम डेली की रिक्वायरमेंट देख चुके हैं। अब आइए देखते हैं इससे कौन-कौन से फूड्स हैं जो कि vitamin C की रिक्वायरमेंट को कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला जो फूड है वो हम ये कहेंगे कि it is a king of vitamin C. Okay, sea buckthorn जिसका नाम है, जिसे सैंड थ्रोन भी बोला जाता है, सेलोथ्रोन भी बोला जाता है, सी बेरी भी बोला जाता है। पर्टिकुलरली हिंदी में इसका नाम है चेरमा। ओके, हिंदी में जो इसका नाम है वो क्या है, चेरमा। पर्टिकुलरली ये नाम इसको हिमाचल प्रदेश में दिया गया है और ये ठंडे प्रदेशों में ही मिलता है। हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, स्पीति का जो एरिया है यहाँ पर ये हमें मिलेगा। तो यहाँ ये इसका आप फोटोग्राफ देखिए, फोटोग्राफ से आप लोगों को पता लग रहा होगा कि कैसा फ्रूट ये दिखता है। तो इसमें जो अमाउंट होता है इसकी काफ़ी सारी वैरायटी है, अलग-अलग वैरायटी में 400 से लेके 1500 मिलीग्राम जो है हमें vitamin C मिल रहा है पर 100 ग्राम में। तो अगर आप ये रेगुलर लेते हो तो एक ही फ्रूट से आपकी जो है vitamin C की रिक्वायरमेंट कंप्लीट हो जाती है। ये टेबल जो है फूड रिसर्च इंटरनेशनल में आर्टिकल पब्लिश हुआ था, उस आर्टिकल जो 2020 में पब्लिश हुआ है इस फूड सी बकथ्रोन के बारे में, उसी का रेफरेंस भी मैंने दिया है। तो यहाँ पर आप देखिए vitamin C, तो vitamin C की जो वैल्यू दी है ग्राम पर किलोग्राम में दी हुई है। ओके, तो ग्राम पर किलोग्राम में अगर आप देखेंगे तो 1.4 टू 30 ग्राम पर किलोग्राम है। ओके, तो यहाँ पर 1.4 ग्राम के आसपास मिनिमम वैल्यू आपकी आ रही है पर किलोग्राम। ये फ्रूट जो है इसको हम किंग ऑफ ऑल फ्रूट कह सकते हैं for particularly vitamin C, E and K purpose. Okay, इसमें काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में ये सब कुछ चीज़ें होती हैं, एज वेल एज इसमें प्रोटीन भी काफ़ी होता है। तो ये काफ़ी अच्छा सोर्स है न्यूट्रिशन का। देन सेकंड हमारा है रेड बेल पेपर। ओके, मतलब कि लाल शिमला मिर्च। ओके, इसमें अलग-अलग वैरायटी आती है, येलो भी आती है, लाल भी आती है और हरी भी आती है। तो लाल शिमला मिर्च जो है उसमें आप बेसिकली vitamin C का जो अमाउंट है अगर 100 ग्राम में अगर आप देखते हैं तो 80 टू 95 मिलीग्राम हमें मिल रहा है। यहाँ पर पर्टिकुलरली ग्रीन जो होती है उसका चार्ट में दिया हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप vitamin C को देखेंगे तो 80.4 मिलीग्राम शो किया हुआ है। तो अलग-अलग जगह की जो पेपर्स हैं उनमें अलग-अलग अमाउंट हो सकता है, इसीलिए 80 टू 95 मिलीग्राम मैंने आपको शो किया हुआ है। देन सेकंड जो है, जैसा कि हम जानते हैं vitamin C जनरली खट्टे फलों में होता है, जितने भी खट्टे फल होते हैं उनमें vitamin C आपको जरूर मिलेगा। तो यहाँ पर जो नेक्स्ट है वो ऑरेंज है। ओके, संतरा जिसे हम बोलते हैं। ओके, यहाँ पर अगर 100 ग्राम आप अगर संतरा लेंगे तो आपको 53 मिलीग्राम vitamin C मिलेगा। ओके, यहीं से इस चार्ट से भी आप देख सकते हैं। और इस चार्ट से फायदा ये है, जो चार्ट में आप लोगों को हर एक फ्रूट के बारे में लेकर आया हूँ, उससे आपको दूसरे विटामिन उसमें कितने प्रेजेंट हैं, मिनरल्स कितने प्रेजेंट हैं, वो भी आप देख सकते हैं। तो न केवल vitamin C और बाकी और कौन-कौन से विटामिन कितने सोर्स में है वो भी आप लोगों को मिल रहा है। अगर नेक्स्ट हम बात करें ग्रेप फ्रूट जिसे चकोतरा बोला जाता है, ओके, तो इसके vitamin C इसमें कितना होता है, पर 100 ग्राम में 33.3 मिलीग्राम हमें मिल जाता है। ओके, तो ये भी काफ़ी फ़ायदेमंद है, इसका भी यूज़ करना चाहिए। अगर आपके शहर में अवेलेबल है तो आपको इसको यूज़ करना चाहिए। एंड हम कीवी फ्रूट की बात करते हैं तो कीवी vitamin C इसमें काफ़ी अच्छा अमाउंट में होता है, पर 100 ग्राम में ऑलमोस्ट 90 टू 162 मिलीग्राम के बराबर होता है। क्योंकि दो तरह की वैरायटी आती है, एक हमारे पास में कीवी फ्रूट ग्रीन आता है, ये ग्रीन वाला है, और एक सन गोल्ड आता है, तो सन गोल्ड वाला ये वाला है। ओके, तो उसकी जो ग्रीन वाला है उसकी जो रेंज है vitamin C की उसमें 92 के आसपास हमें मिल रहा है, और जो सन गोल्ड है उसमें vitamin C की अगर आप रेंज देखेंगे तो 161 मिलीग्राम दिख रहा है। तो जिस भी जगह ये फ्रूट अवेलेबल हो, आपको जहाँ मिलता हो, जैसा मिलता हो, आप उसको यूज़ कर सकते हैं vitamin C के लिए। नेक्स्ट जो है हमारा पास में ब्रोकली है। एक तरह से हम ये कहेंगे कि ये जो गोभी की ही वैरायटी है। ओके, इस तरह की गोभी आपको काफ़ी सारे जो मेट्रो सिटीज़ हैं उसमें ग्रोफर्स और जो बिग बास्केट वगैरह है वहाँ पर भी काफ़ी मिल जाएंगी। ओके, तो ब्रोकली में जो है vitamin C हमें कितना मिल रहा है, 89.2 मिलीग्राम हमें मिल रहा है। तो ब्रोकली भी एक अच्छा सोर्स है vitamin C का, इसकी सब्जी रेगुलरली बनाई जाती है। देन हम स्ट्रॉबेरी की बात करें, स्ट्रॉबेरी में 58.8 मिलीग्राम है, मतलब कि 100 ग्राम अगर आप स्ट्रॉबेरी खाएंगे तो उसमें 58.8 मिलीग्राम आप लोगों को क्या मिल जाएगा, vitamin C मिल जाएगा। ओके, यहाँ से भी आप देख सकते हैं। Clear everyone. और दूसरा ये अगर हम फॉलेट की बात करें जो कि प्रेग्नेंट वुमेन को चाहिए होता है तो उसमें 24 माइक्रोग्राम में अवेलेबल है, तो ये फॉलेट का भी एक अच्छा सोर्स है। देन हम ब्रूसेल्स की बात करें, ब्रूसेल स्प्राउट की बात करें तो यहाँ पर देखिए 100 ग्राम अगर हम इनको लेंगे तो 85 मिलीग्राम हमें ये मिल रहा है। यहाँ डायग्राम से आप लोगों को शो हो रहा है जिसको कि आप रेगुलरली यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर vitamin C आप देख लीजिए और दूसरे विटामिन भी यहाँ पर अवेलेबल है जैसे कि विटामिन ई और विटामिन के, तो उसका अमाउंट भी है यहाँ पर। आयरन एंड कैल्शियम का भी कुछ अमाउंट इसमें हमें मिल रहा है, तो वो भी एक अच्छा हमारे लिए सोर्स है। देन हमारे पास में नेक्स्ट जो है लेमन है। ओके, तो गर्मियों में आप जानते ही हैं हम शिकंजी रेगुलरली पीते हैं, तो यहाँ पर अगर 100 ग्राम अगर आप नींबू लेंगे तो उसमें 53 मिलीग्राम आप लोगों को क्या मिल जाएगा, vitamin C मिल जाएगा। नेक्स्ट जो है हमारे पास में vitamin C rich fruit जो है मौसमी है। ओके, स्वीट लाइम जिसे बोलते हैं। तो यहाँ पर अगर आप मौसमी अगर आप लेते हैं रेगुलरली, जैसे जनरली हमारे हिंदुस्तान में क्या है, जब भी किसी को कोई बीमारी होती है या बुखार आता है तो जनरली वो मौसमी का जूस पीते हैं, और जनरली भी हम लोग शाम को कहीं जाते हैं तो मौसमी का जूस ले लेते हैं। तो vitamin C इसमें काफ़ी अमाउंट में है। ओके, 50 मिलीग्राम है।
तो ये एक अच्छा सोर्स है vitamin C का। देन हम पाइनएप्पल की बात करें तो मौसमी और पाइनएप्पल जनरली हम जूस में यूज़ करते हैं। 100 ग्राम अगर आप पाइनएप्पल लेते हैं तो उसमें 47.8 मिलीग्राम हमें vitamin C मिल जाएगा। Okay, as well as folate और विटामिन अदर विटामिन का भी ये पाइनएप्पल जो है एक अच्छा सोर्स है। देन फलों का राजा की बात करते हैं, मैंगो। मैंगो की बहुत सारी वैरायटी हमें हिंदुस्तान में मिलती हैं। अलग अलग वैरायटी की वैल्यू अलग अलग होगी vitamin C की, बट एक जनरल अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर 100 ग्राम अगर आप मैंगो लेते हैं तो आपको 36.4 मिलीग्राम जो है vitamin C मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैंगो में एक अच्छी अमाउंट में है vitamin C, और साथ ही विटामिन ई और विटामिन के का भी ये एक अच्छा सोर्स है। और जनरली अगर हम सारे ही विटामिन्स की बात करें तो सभी तरह के विटामिन इसमें मैंगो में मौजूद हैं, तो इसीलिए इसको हम फलों का राजा बोलते हैं, और क्योंकि ये एनर्जी भी एक अच्छी अमाउंट में हमें दे रहा है। देन नेक्स्ट जो है हमारा टोमेटो, जिसको कि हम रोज़ अपने सलाद में यूज़ करते हैं। अगर 100 ग्राम टमाटर आप लेते हैं तो आपको 14 मिलीग्राम जो है vitamin C मिल जाएगा। अगर हम और दूसरे बाकी सारे विटामिन का डाटा देखें तो यहाँ पर जो है vitamin C ये काफ़ी अच्छी अमाउंट में हमें मिल रहा है, सबसे ज़्यादा हमें vitamin C ही मिल रहा है। देन कैंटालोप की बात करें, मतलब कि खरबूजे की बात करें, गर्मी के दिनों में रो, लोग रोज़ काफ़ी खरबूजा खाते हैं। ओके, तो इसमें भी काफ़ी अच्छा अमाउंट में vitamin C होता है। ओके, 36.7 मिलीग्राम हमें vitamin C मिल रहा है अगर हम 100 ग्राम इसका लेते हैं। एज वेल एज फोलेट का ये एक अच्छा सोर्स है, तो प्रेग्नेंट वुमेन को लेना चाहिए। ओके, देन कॉलीफ्लावर की बात करें, फूल गोभी जो है हमारे पास में 100 ग्राम अगर आप लेते हैं तो 48.2 मिलीग्राम हमें vitamin C इसमें मिल जाएगा। देन हम मटर की बात करें, ओके, मटर में हम देखिए 100 ग्राम अगर आप मटर लेते हैं तो आपको कितना मिलेगा, 40 मिलीग्राम ऑफ vitamin C मिल जाएगा। ओके, एंड इसमें आप आयरन का भी कुछ अमाउंट मिल रहा है हमें, आयरन का भी अमाउंट 1 मिलीग्राम के आसपास मिल रहा है, और vitamin C और एक हम ये कह सकेंगे कि ये सारे ही विटामिन इसमें लगभग हमें मिल रहे हैं विटामिन बी ट्वेल्व को छोड़कर। देन हम अलग अलग grains की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए vitamin C की हम बात करते हैं grains में, तो यहाँ पर देखिए मक्का में कुछ भी नहीं मिल रहा है, राइस में भी हमें vitamin C नहीं मिल रहा है, और व्हीट में भी हमें vitamin C नहीं मिल रहा है। ओके, बट हमें vitamin C मिल किस में रहा है, पोटैटो में मिल रहा है और कसावा में मिल रहा है और सोयाबीन में मिल रहा है। तो यहाँ पर देखिए सोयाबीन में काफ़ी अच्छा अमाउंट हमें 29 मिलीग्राम मिल रहा है, पोटैटो में 19.7 और कसावा में हमें 20.6 मिलीग्राम हमें मिल रहा है vitamin C. देन ग्रेप्स की बात करते हैं तो ग्रेप्स में देखिए अगर 100 ग्राम ग्रेप्स आप लेते हैं तो 3.2 मिलीग्राम हमें vitamin C मिल रहा है। और ग्रेप्स जनरली जो भी बेरीज होते हैं, ग्रेप्स जनरली लंग्स के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं, तो ये लंग्स में भी काफ़ी फ़ायदा देते हैं। टैमरिंड की बात करें, मतलब कि इमली की बात करते हैं, ओके, तो इमली में क्या है हमारे पास में 100 ग्राम अगर आप इमली लेते हैं तो 3.5 मिलीग्राम आपको क्या मिल जाएगा, vitamin C मिल जाएगा। देन अगर हम फोलेट की बात करें तो प्रेग्नेंट वुमेन को फोलेट चाहिए होता है तो इसमें 14 माइक्रोग्राम अवेलेबल है। As well as other vitamin का भी ये एक अच्छा सोर्स है। तो जनरली हिंदुस्तान में हम जो रसोई में देखते हैं इमली की चटनी काफ़ी बनाई जाती है। देन हम सपोटी की बात करें, मैमी जो है मेट्रो सिटीज़ में मिल जाता है एंड यहाँ पर 100 ग्राम के अंदर 23 मिलीग्राम हमें vitamin C मिल रहा है। ओके, तो vitamin C का भी एक अच्छा सोर्स है सपोटे। जैक फ्रूट की हम बात करते हैं। ओके, जैक फ्रूट आप देखिए, जैक फ्रूट में भी हमें कितना vitamin C मिल रहा है। यहाँ पर vitamin C 13.8 मिलीग्राम मिल रहा है पर 100 ग्राम के अंदर। ओके, तो ये भी एक vitamin C का अच्छा सोर्स है, इसकी भी सब्जी बनाई जाती है। पालक को आप देखिए, पालक को अभी मैंने जितने भी आप लोगों को विटामिन और न्यूट्रिशन से रिलेटेड लेक्चर दिए हैं उन सभी में आपको बताया कि इसमें आयरन भी काफ़ी अमाउंट में मिलता है, विटामिन बी सिक्स मिलता है, vitamin C भी एक अच्छी अमाउंट में मिल रहा है और विटामिन ई जिससे कि शरीर में ग्लो आता है वो भी 2 मिलीग्राम के अमाउंट में मिल रहा है और विटामिन के भी मिल रहा है। मतलब जो आप पालक की सब्जी आपको हफ्ते में कम से कम 2 या 3 बार तो खानी ही चाहिए, जिससे कि आपका काफ़ी न्यूट्रिशन जो है वो पूरा हो जाएगा। देन एवाकेडो की बात करें हम, एवाकेडो के अंदर हमें vitamin C जो है 10 मिलीग्राम मिलता है। मतलब अगर 100 ग्राम अगर हम एवाकेडो लेंगे तो vitamin C हमें 10 मिलीग्राम हमें मिल जाएगा। एज वेल एज एवाकेडो जो है विटामिन ई और विटामिन के का भी अच्छा सोर्स है। विटामिन बी सिक्स में मैं आप लोगों को इसको शो कर ही चुका हूँ ऑलरेडी, तो ये ऑलमोस्ट ये जो है सारे ही विटामिन इसमें अवेलेबल हैं। देन बनाना, बनाना में भी 8.7 मिलीग्राम हमें जो है vitamin C मिल जाता है। बनाना भी जो है vitamin C का अच्छा सोर्स है, बट विटामिन ई और के, विटामिन ई एंड के जो है इसके अंदर अवेलेबल नहीं है। देन हम नाशपाती की बात करें तो नाशपाती में देखिए यहाँ पर 8.7 मिलीग्राम हमें vitamin C मिल रहा है अगर हम 100 ग्राम लेते हैं तो। यहाँ पर मैंने ऑलमोस्ट आपको 25 सोर्सेस vitamin C के दिए हैं। इन सभी सोर्सेस को अवेलेबिलिटी के अकॉर्डिंग आप रोटेट करते हुए अपनी डाइट में इंक्लूड करिए तो आपको कभी भी vitamin C की कमी नहीं होगी। और जनरली vitamin C की कमी रेयरली होती है क्योंकि काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी डाइट में इंक्लूडेड रहती हैं, फिर भी बहुत से लोगों को vitamin C की कमी हो जाती है। अगर आप लोगों को लगता है कि ये जानकारी जो मैंने आप लोगों को दी है वो यूज़फुल है तो आप इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। जय भारत, जय हिंद।